और दुमका से बड़ी खबर आपको बता दे मसलिया थाना शेत्र के रानी बाखरा पंचायत में नाबालिक से गैंग रेप हुआ है दस दरिंदो ने नाबालिक से दुशकर्म किया बता चारा है कि मनसा पूझा मेला देखकर पड़ित लौट रही थी तब ही दरिंदो ने इस वार्दात को अंजाम दिया पिड़िता कि शकायत पर पलिस मामला दर्ज कर आरोपियों की तलाश में जुट गई है तो ये एक बड़ी खबर देखिए एक नाबालिक से गैंग रेप हुआ है और मनसा पूझा को लेकर जो मिला आयुजित किया जाता है वो मिला देखकर लौट रही थी और इसी दौरान उसके साथ गैंग रेप हुआ दुमका से ये बड़ी खबर दुमका के मसलिया में दस लड़कों ने एक नाबालिक के साथ गैंग रेप किया किसी तरह लड़की अपने घर पहुँची और परिवार वालों को इसकी सूशना दी जिसके बाद लिखित आविदन जमा किया क्या है और अब पुलिस अपरादियों की तलाश कर रही है दुमका के मसलिया में एक नाबालिक के साथ गैंग रेप हुआ है और दस युवकों पर आरोप है गैंग रेप का पुलिस सभी आरोपियों की तलाश कर रही है मसलिया थाना शेत्र के रानी घागरा पंचायत की ये खटना है जहां इस दरिंदिगी को अंजाम दिया क्या है बता जा रहा है कि लड़की मनसा पूजा का मेला देखकर घर लौट रही थी तभी रास्ते में इन लड़कों ने इस दरिंदिगी को अंजाम दिया